विदेश नीति की वजह से दूसरे देशों को आर्थिक मदद या कारोबारी मकसद से अक्सर कर्ज दिए जाते हैं, लेकिन जब बात चीन की होती है तो डेट डिप्लोमेसी शब्द का जिक्र होता है। इसी डेट डिप्लोमेसी के बारे में जर्मनी के अर्थशास्त्री क्रिस्टोफ़ ट्रेबेश कहते हैं कि विकासशील देशों को चीन जो पैसा उधार देता है उसका आधा हिस्सा हिडन क्रेडिट्स होते हैं, यानी आधा हिस्सा छिपा हुआ कर्ज होता है। ट्रेबेश, कारमेन रीनहार्ट और सेबेस्टियन हॉर्न ने इस पर पड़ताल की है। इस टीम ने उन्नीस सौ उनचास से 2017 के बीच चीन के बांटे गए 5000 कर्जों का विश्लेषण किया है। कई जरियों से हासिल की गई सूचनाओं को खंगालने के बाद ये पता लगाने की कोशिश की गई है कि दुनिया के इकोनॉमिक सिस्टम में चीन का क्या रोल है। विकासशील देशों में चीन ने अपनी जड़ें मजबूत बनाई हैं और ये काम पब्लिक और प्राइवेट सेक्टरों को लाखों करोड़ों डॉलर के कर्ज देकर किया गया है। ये छिपे हुए कर्ज ऐसे लोन हैं जिन्हें अलग-अलग चीनी इकाइयों ने दिया है और जिनकी तह तक जाना आसान काम नहीं है। इन्हें छिपे हुए कर्ज या हिडन क्रेडिट्स नाम इसलिए दिया गया है क्योंकि किसी भी अंतर्राष्ट्रीय संस्थान में ये दर्ज नहीं है। इस रिसर्च से एक अनुमान मिला है कि इन छिपे हुए कर्ज की कुल रकम गुजरे दो दशकों में बड़े पैमाने पर बढ़ गई है और अब ये बीस हजार करोड़ डॉलर से भी ऊपर पहुंच गई है। इस आंकड़े में अभी भी बकाया बने हुए कर्जों की वैल्यू भी शामिल है। चीन से सबसे ज्यादा कर्ज पा चुके 50 देशों की अगर बात करें तो रिसर्च से पता चलता है कि इन देशों में औसत कर्ज बढ़कर उनकी जीडीपी का 15% से भी ज्यादा हो गया है। बता दें कि ये 2016 तक के ही आंकड़े हैं। डायरेक्ट लोन्स का बड़ा हिस्सा चीनी सरकार के नियंत्रण वाले दो संस्थानों के जरिए मुहैया कराया गया है। ये संस्थान है China डेवलपमेंट बैंक और एग्जिम बैंक ऑफ China. लेकिन ऐसा भी इनडायरेक्ट सिस्टम है जिसके जरिए चीन कर्ज की राशि दूसरे देशों को मुहैया कराता है, इनडायरेक्ट सिस्टम। ज्यादातर कर्ज सरकारी नियंत्रण वाली इकाइयों के लिए दिए गए होते हैं और इन्हें हासिल करने वाली कंपनियां भी आमतौर पर ऐसी होती हैं जिनका मुख्य मालिक देश होता है। एक वैश्विक कर्जदाता के तौर पर चीन की भूमिका दो दशक पहले मजबूत होनी शुरू हुई थी। उस वक्त चीन ने बाहरी दुनिया के लिए ज्यादा खुलेपन की नीति को अपना लिया था। इसके साथ ही चीन में आर्थिक प्रगति तेजी से हो रही थी और दुनिया में चीन की अहमियत भी बढ़ रही थी। ट्रेबेश कहते हैं कि चीन दुनिया का सबसे बड़ा सरकारी कर्जदाता बन चुका है। दुनिया की कोई भी सरकार इतना कर्ज नहीं देती है जितना चीन देता है। 2018 के आंकड़ों के जरिए इस स्टडी से पता चलता है कि बाकी की दुनिया पर चीन का 5 लाख करोड़ डॉलर से ज्यादा का कर्ज है। यह आंकड़ा दुनिया की जीडीपी के करीब 6% के बराबर है। 20 साल पहले यह कर्ज जीडीपी का केवल 1% ही था। इस तरह गरीब देशों और विकासशील देशों को चीन का दिया जाने वाला कर्ज वर्ल्ड बैंक और अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष या किसी दूसरी सरकार के मुकाबले कहीं ज्यादा है। चीन के कर्जदारों में Maldives, Democratic Republic of the Congo, Kyrgyzstan, Cambodia, Venezuela भी हैं। ट्रेबेश का कहना है कि चीन के वित्तीय तंत्र पर बढ़ते दबदबे को कोई समझ ही नहीं रहा है। उनके मुताबिक विकासशील दुनिया पर इसके बुरे आर्थिक परिणाम होंगे। उन्होंने कहा कि इसका असर वक्त के साथ साथ बढ़ रहा है और इस दिशा में और शोध करने की जरूरत है।